पचास पचपन पन्नों का ढकोसला पत्र आया है। आने वाले पांच साल में उनके क्या मंसूबे हैं उसका सारा उसमें लिखान है। पूरे मैनिफेस्टो में, उनके पूरे ढकोसला पत्र में एक बार भी मध्यम वर्ग शब्द नहीं है। भाइयों बहनों, ऐसी कांग्रेस को आप माफ कर सकते हैं क्या? इसलिए कांग्रेस से सतर्क रहिए, चौकीदार की तरह चौकन्ने रहिए। साथियों, कांग्रेस के इतिहास को देखेंगे तो एक पैटर्न दिखाई देती है। जब भी ये पार्टी संकट में आती है तब झूठे वादों का एक पिटारा खोल देती है और बाद में गजनी बन जाती है। आपको गजनी फिल्म याद है ना? 2009 में इन्होंने कहा कि किसानों के घर पर आकर समर्थन मूल्य पर अनाज खरीदा जाएगा। अरे घर तो छोड़िए, मंडी में भी वो अनाज नहीं खरीद पाए। ये BJP, शिवसेना, एनडीए की सरकार है जिसने लागत का डेढ़ गुना समर्थन मूल्य देने का वादा पूरा किया। ये एनडीए की सरकार है जिसने देश के 12 करोड़ किसानों के खाते में हर साल पचहत्तर हजार करोड़ रुपए सीधे जमा कराने का काम शुरू किया है। साथियों, ये कांग्रेस वाले हर ढकोसला पत्र में किसान को सिंचाई से जोड़ने का वादा करते हैं, लेकिन इनकी लटकाई निन्यानवे बड़ी सिंचाई परियोजनाओं को हमारी सरकार तेजी से पूरा कर रही है। इन्होंने गरीबों को आरक्षण देने का भी वादा किया था, लेकिन उसके बाद फिर गजनी हो गए। सामान्य वर्ग के गरीबों को 10% आरक्षण देने का काम किया तो ये चौकीदार ने किया, वो भी बाकी किसी भी वर्ग का हक छीने बिना, कोई भी छेड़छाड़ किए बिना, किसी के हक को छुए बिना, सारे समाज में प्रेम और सद्भावना का वातावरण बनाए रखते हुए इतना बड़ा फैसला हमने कर लिया।